नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना फिटनेस कोच राजेश कुमार। और कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ सभी अच्छे से होंगे, मैं भी अच्छे से हूँ। और आज का मेरा टॉपिक है रिस्पेक्ट। मतलब हम लोग एक्सरसाइज करते हैं, आउटडोर करते हैं, gym के अंदर करते हैं, सब चीज़ अच्छा है, लेकिन आज का टॉपिक है रिस्पेक्ट। किन की रिस्पेक्ट करें? तो video स्टार्ट करने से पहले बहुत से लोगों का मैसेज आता है मेरे पास, बहुत से लोग कॉल भी करते हैं कि सर आप कौन सा प्रोटीन या कौन सा सप्लीमेंट यूज़ करते हैं। भाई देखो, सप्लीमेंट सब अच्छा होता है, बट आपको अपना डाइट भी अच्छा रखना पड़ता है सप्लीमेंट के साथ साथ। मैं यूज़ करता हूँ फास्टअप कंपनी का वे प्रोटीन। आप मेरे लिंक में, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, RJ10 मेरा कोड है। फास्टअप कंपनी में आप जाकर उसके वेबसाइट में आप जाकर के चेक कर सकते हैं कि आपके लायक कौन सा सप्लीमेंट है। आप जैसे ही RJ10 डालते हैं उसमें तो आपको 10% एक्स्ट्रा discount मिलेगा और जो कंपनी का जो discount है वो मिलेंगे, बेनिफिट्स आपको बढ़ के मिलेंगे। तो visit my description में uh, मैं लिंक डाल चुका हूँ, मैं लिंक डाल दूँगा, अब वहाँ से जाके visit करके अपने लायक सप्लीमेंट चूज़ कर लें। और मैं यूज़ करता हूँ फास्टअप का वे प्रोटीन। रिस्पेक्ट की मैंने बात करी है। अक्सर मैं gym जाता हूँ, बहुत सारे gym जाता हूँ, अपने दोस्तों के gym जाता हूँ, मेरा खुद का भी gym है, मैं वहाँ पे भी जाता हूँ। मैं देखता हूँ कि जितने भी लड़के आते हैं, यंग जनरेशन आते हैं, हम क्या करने आते हैं gym? हम gym आते हैं, मैं अक्सर फिटनेस इन्फ्लुएंसर को या जो भी फिटनेस को प्रमोट कर रहे हैं, मैं हर समय देखता हूँ वो हर चीज़ बताते हैं, बॉडी ऐसे बनेगी, बॉडी वैसे बनेगी, मतलब हर चीज़ वो लोग बता रहे हैं, लेकिन एक चीज़ वो कहीं ना कहीं मिस कर जाते हैं जो मैं उस चीज़ को बताना चाहता हूँ। और मेरी video अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो इसको कृपया शेयर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ज़रूर दबा देना ताकि मेरे जितने भी video आए अपलोड हो वो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। लाइक करना और कमेंट करना ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और आपके सजेशन से और आ, मतलब आपके कमेंट से, आप जो कमेंट करेंगे मुझे, मैं कोशिश करूँगा इससे बेटर और video आप लोगों के लिए लाऊं और कमेंट करो कि मैं किस चीज़ के लिए video और आगे बनाता जाऊं। तो सो सबसे पहला बात मैं बोला रिस्पेक्ट की। रिस्पेक्ट हम किन की करें? आप gym जाते हैं, सबसे पहला तो आप खुद का रिस्पेक्ट करना सीखें। खुद का रिस्पेक्ट कैसे करें? हम gym आते हैं, gym में gym के ऑनर्स या gym के जो भी अथॉरिटी होती है और gym के जो भी लोग होते हैं वो अपने अपने दीवार पे, वॉल पे एक चीज़ ज़रूर टांग के रखते हैं। कोरोना काल चल रहा है, मास्क अपना यूज़ करें, टॉवल अपना लाएं घर से, शूज़ कैरी करें, पानी का बोतल अपना लेकर आए, ठीक है। ये हो गया खुद का मैनर्स कि आप मैट भी, इवन मैट भी, ये सारे इक्विपमेंट्स आपके खुद के हैं। आप gym में जा रहे हैं, gym के दस लोग उस मैट पे, उस जगह पर एक्सरसाइज कर रहे हैं, मतलब किसी ने सैनिटाइज़र यूज़ करा है, नहीं करा, आपको नहीं पता कौन किस बीमारी से है। तो सबसे पहले आप खुद का रिस्पेक्ट करें, आप अपने इक्विपमेंट्स का रिस्पेक्ट करें। आप जो भी इक्विप, जो भी गियर्स आपके हैं वो आप खुद gym लेकर जाएं, शूज़ कैरी करें। ये नहीं कि बाहर का जूता पहनकर आप gym के अंदर घुस गए। भाई आप अपने साथ साथ अपनी gym का भी रिस्पेक्ट करें। वहाँ जितने अदर पीपल हैं, शायद किसी को धूल से इन्फेक्शन हो सकता है, किसी को कुछ से इन्फेक्शन है, तो आप अपना शूज़ कैरी करें। ये सब चीज़ आप खुद कैरी करके लेके जाएं। तो ये आपका एक गुड मैनर्स को रिप्रेजेंट करता है किसी gym के अंदर। आपको ट्रेनर्स बोलने नहीं आएंगे sir carry on a shoes, आप अपने जूते को कैरी करके लाया करो, टावल खुद का लिया करो, पानी के बोतल खुद के लिए करो। ये तो था अपना मैनर्स। अब है gym की बात, तो gym में जाते हैं, gym में पैसा पे करते हैं और फिर समझने लगते हैं अब तो gym हमारा है, हम तो कुछ भी कर सकते हैं। dumbbells लिए, dumbbells को यूज़ किए, धड़ाम से नहीं फेंक दिए। वहाँ पे ट्रेनर्स खड़े हैं, ट्रेनर्स आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं प्लीज़ सर डंबल ना पटके। और जो डंबल आप यूज़ करते हैं, ठीक है मैंने यूज़ करा, छोड़ दिया वहीं पे, प्लेटें यूज़ करी, छोड़ दी मैंने, हर चीज़ यूज़ करा, छोड़ दिया मैंने। क्या ये अच्छी बात है? ये क्या आपके मैनर्स, आप बहुत अच्छे फैमिली से बिलोंग करते हैं, आप एक अच्छे घर से आते हैं, क्या ये मैनर्स आपको सूट करता है? जितने भी जितने भी gym में जाते हैं, जितने भी यंग जनरेशन जाते हैं या जो भी gym जाते हैं या ओल्डर पीपल जाते हैं या जो भी जाते हैं gym, मैं हर हर gym जाने वालों से ये बात कर रहा हूँ कि क्या आपके आपको खुद में अच्छा लगता है कि आपको कोई आकर टोके, बोले कि sir please plate put put on the on the rack, कि आप डंबल को फिर से रैक रैकिंग करो या प्लेट को रैक करो। सर ट्रेनर्स इसीलिए बोलते हैं कि दूसरे को हानि पहुंचे ना पहुंचे, आप जिस जगह पे कर रहे हो ना जाने कि कहीं आपको उस चीज़ से चोट ना पहुंच जाए। इसलिए ट्रेनर्स बोलते हैं या वहाँ के स्टाफ बोलते हैं या वहाँ के मेंबर्स बोलते हैं कि प्लीज़ आप जिस सामान को जहाँ से यूज़ करते हैं आप यूज़ करें, तुरंत रख दें। ये आपका मैनर्स शो करता है, gym का नहीं।
gym का मैनर्स वो नहीं करता। gym में हर जगह नोटिफिकेशन डाला रहता है कि प्लीज़ डंबल को यूज़ करके उसके जगह पर रख दें, आप प्लेट को यूज़ करके उनके जगह पर रख दें, मशीनों को आराम से यूज़ करें। क्योंकि याद रखना भाई, आप एक्सरसाइज करने जाते हो ना तो gym की पूरी टीम लगी रहती है कि आपका जो equipment है वो टूटे ना, वो ख़राब ना हो। क्योंकि एक equipment ख़राब होता है तो वो दो तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन पड़ा रहता है, जब तक स्टाफ नहीं आया, जब तक मेंटेनेंस स्टाफ ना आए, तब तक वो equipment नहीं बन सकता है। तो क्यों नहीं समझते हैं हम लोग? चलो ये तो थी gym की बात। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा, जो आप आउटडोर करने के लिए निकलते हैं, कभी मैं भी फील्ड आता हूँ, मैं रेगुलर फील्ड आता हूँ। जागो पब्लिक, जागो, बीमारियाँ बढ़ रही है, लोग मर रहे हैं, फिर भी हम नहीं समझ रहे। हम अपने पॉल्यूशन को, हम अपने आसपास के एरिया को खुद गंदा करते हैं। अभी जो मास्क का प्रचलन चला कि मास्क लगाना, लेकिन मास्क लगाते तो हैं हम, मास्क को क्या करते हैं, रोड में डस्टबिन करते हैं, रोड में फेंक देते हैं, अपने वेस्टेज चीज़ को रोड में फेंक देते हैं। क्या ये आपका मैनर्स है? क्या ये आपको अच्छा लगता है कि आप रोड में जहाँ तहाँ जहाँ तहाँ जिस जगह पर आप सामान फेंक देते हैं? आप कल, कल को आपको वहीं पे आना है एक्सरसाइज करने के लिए, वही वेस्ट प्रोडक्ट एक दिन पॉल्यूशन करेगा और वो आपको हार्म नहीं पहुंचाएगा, आपके और भी परिवार हैं, आपके बच्चे हैं, यही वातावरण तो है जो हमें नुकसान पहुंचाता है। तो हम क्यों नहीं समझते हैं, क्यों नहीं अपने मैनर्स को मैनरफुल बनाते, अपने आप को मैनरफुल बनाते, अपने आप को अपग्रेड क्यों नहीं करना चाहते हम? आज का मेरा टॉपिक इसीलिए ये, ये था मैनर्स रिस्पेक्ट करना। हम gym, अब मैं gym में आता हूँ, ये तो थी बाहर की बात। बाहर में जो झाड़ू झाड़ू मार रहे हैं, कचरा पट्टी उठा रहे हैं, हम उनका रिस्पेक्ट नहीं करते यार। हम उनको कभी भी नहीं देखते हैं कि वो हमारे लिए तो कर रहे हैं ये सब चीज़, साफ सफाई, और हम ही उस चीज़ को गंदा करते हैं। फिर बोलते हैं फिट इंडिया, हिट इंडिया, स्वच्छ है हमारा भारत। कैसे स्वच्छ रहेगा? वो चार पाँच छः लोग, दस लोग अपना काम करते हैं, जो, जो साफ सफाई करने का काम करते हैं। हम तो साला इतने आबादी में हैं, हम तो कर, करना ही नहीं चाहते, हम तो कुछ करना ही नहीं चाहते, हमको तो गंद फैलाने से मतलब है। उसके बाद हम सोचते हैं अरे है ना वो दस हज़ार रुपये तनख्वाह लेता है निगम स्टाफ या जो भी आपके शहरों में जो भी है, यार हमें उनका भी रिस्पेक्ट करना है, है ना। हम अगर पर्यावरण का रिस्पेक्ट करेंगे, हम अगर पीपल्स का रिस्पेक्ट करेंगे, वो हमें बढ़कर रिस्पेक्ट देता है। आप ये करके देखो अपने जीवन में इम्प्लीमेंट, आपको कहीं ना कहीं अंदर से अच्छा लगेगा। और ये जो महामारियाँ चल रही है, इनसे भी आप बच पाओगे।
दूसरी बात, अब मैं आता हूँ gym में। Gym में क्या करते हैं? जो सामान जहाँ है वहीं छोड़ दिए, प्लेटें वहीं छोड़ दिए, gym का स्टाफ लगा हुआ है, बोल रहा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाउसकीपिंग स्टाफ झाड़ू कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो जूता पहन कर आएँगे, अपना गियर्स नहीं लेंगे, वो डंबल यूज़ करेंगे। और और क्या है कि और एक चीज़, अरे भैया आप जब इसको नहीं संभाल सकते हो, इसका अगर आप रिस्पेक्ट नहीं करते हो तो आप कैसे हो एक्सपेक्ट करते हो सॉरी कि हमें एक अच्छा सौंदर्य मिल जाए, हमें एक अच्छा बॉडी मिल जाए। आप उस चीज़ का इज्जत ही नहीं कर रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि हमें मिल जाए, हम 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 बॉडी बना लें। भैया याद रखना, सौ परसेंट आबादी है ना, मानते हो ना, हंड्रेड परसेंट लोग हैं, हंड्रेड परसेंट में मात्र दो परसेंट ऐसे लोग हैं जिनका बॉडी अच्छा है, फिट है। मैं फिट लोगों की बात कर रहा हूँ, वो इंटरनली नहीं, फिजिकली नहीं, बॉडी ही नहीं, वो तन से भी फिट है, अपने नेचर से भी फिट है, अपने माइंडसेट से भी फिट है। तो फिटनेस इसको कहा जाता है कि आप ओवरऑल हर जगह से फिट हैं, आप रिस्पेक्ट करना जानते हैं हर चीज़ का, और वो आपको वापस से रिस्पेक्ट दे भी रहा है। आप जिस चीज़ को कर रहे हो वो आपको उस मुकाम तक पहुंचाने की कोशिश भी कर रहा है, लेकिन हम करना नहीं चाहते, हमारे पल्ले नहीं पड़ता ये सब चीज़। हम तो आएंगे, ऐसे यूज़ करेंगे और ऐसे फेंक देंगे और ऐसे ही चले जाएंगे। तो आप ना उम्मीद भी मत रखो कि आपको, आप जो चीज़ चाह रहे हो आपको वो मिल जाए। तो पहला चीज़ है, मेरा आज का जो लेसन था रिस्पेक्ट पे था। प्लीज़ gym के इक्विपमेंट्स का रिस्पेक्ट करें, प्लीज़ gym के ट्रेनर्स का रिस्पेक्ट करें, प्लीज़ gym के, gym का जो भी अथॉरिटीज़ है, जितने भी आ, कम, जो भी एरिया है, gym का जो भी इक्विपमेंट्स है, जो भी dumbbells है, जो भी प्लेटें हैं, जो भी एरिया है अंदर का, इंटीरियर जो भी है, gym के अंदर का जो भी जितने भी पार्ट है, उनका रिस्पेक्ट करें। वो आपको पलट कर रिस्पेक्ट देगा। आप खुद में ही मैनर्सफुल बन जाएं। चोट अनजाने में हर जगह लगता है और हर समय लग सकता है। इसलिए मेरा रीज़न था ये video को आज बनाने का। ये video थोड़ा लंबा हो जाएगा, सो कोई नहीं, आप लोगों को अगर अच्छा लगता है तो आप लोग मुझे कमेंट करें कि क्या मैंने सही करा है, क्या मैंने सही बोला है कि रिस्पेक्ट करना चाहिए। मानते हैं तो प्लीज़ रिस्पेक्ट करें उन gym मेंबर्स का, वो gym ट्रेनर्स का, gym इक्विपमेंट्स का। और अगर पर्यावरण में है, नेचर के साथ हैं, आप किसी आसपास में है तो वहाँ जो कचरा पट्टी उठाते हैं रिस्पेक्ट करें उनका। आप खुद भी साफ़ सफाई रखें, खुद भी ए, एरिया को हाइजीन रखें, अनहाइजीनिक ना बनाएं, वेस्टेज को वेस्ट के जगह पर फेंकें, डस्टबिन पे फेंकें और अपने पर्यावरण को आप खुद देखो यार, अगर इसका रिस्पेक्ट नहीं कर सकते हैं ना तो फिर हम नहीं चाह सकते कि ये हमें कुछ अलग हमें देगी, हमें अच्छा स्वास्थ्य देगी, नहीं देगी, क्योंकि हम बर्बाद कर रहे हैं। हम जितना बर्बाद करेंगे ये हमें उतना बर्बाद करेगी। तो प्लीज़ रिस्पेक्ट अपने नेचर का, अपने वातावरण का, अपने लोगों का और अपने आसपास के माहौल का। Thank you for watching my video. ऐसी वीडियो, इंफॉर्मेशनल वीडियो चाह ले या इसको एक नॉलेजेबल वीडियो चाह ले कि मुझे ये वीडियो बनाना था और मैं कई दिनों से सोच रहा था कि मैं इस वीडियो को बनाऊंगा और आप लोगों के, आप लोगों के लिए बनाऊंगा जो नहीं समझते हैं बातों को। तो थैंक यू सो मच. अगर अच्छा लगे तो कमेंट करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हाँ, अभी पूरी बिगनर सीरीज़ बाकी है। डे सिक्स का वर्कआउट मैं बहुत जल्दी अपलोड करूँगा कि क्या गलती करते हैं बिगनर्स अपने एक्सरसाइज में। तो मेरे सारे वीडियो को जाकर चेकआउट करें, अच्छा लगे तो शेयर करें। Thank you so much. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।